आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, our question is state whether the following statements are true or false. A new human individual develops from a cell called gamete. अगर हम बात करें जो आपके gamete होते हैं, ये आपकी वो पर्टिकुलर जर्म सेल्स होती हैं जिनसे क्या होता है कि आपके पर्टिकुलर गैमेट्स होते हैं, ये क्या करते हैं कि जैसे आपके पता है दो सेक्सेस प्रेजेंट होती है। अभी दो सेक्सेस जैसे आपके मेल एंड फीमेल हैं, तो ये अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं गैमेट्स के थ्रू। तो जो मेल gamete होता है वो अपना 50% देता है और फीमेल gamete है वो अपना 50% देता है। अब जैसे अगर हम बात करें आपके ह्यूमंस के अंदर, तो ये जो मेल gamete होता है ये आपका स्पर्म होता है, फीमेल gamete होता है वो आपका ओवम या एग होता है। ये दोनों आपस में फ्यूज करते हैं और फ्यूजन के बाद उस प्रोसेस को हम क्या बोल देते हैं, फर्टिलाइजेशन बोल देते हैं। और इस फ्यूजन के बाद हमें जिस पर्टिकुलर चीज की फॉर्मेशन देखने को मिलती है वो आपकी होती है एक डिप्लॉइड सेल, जिसको हम जाइगोट के नाम से जानते हैं। अब जो ये जाइगोट होता है, ये जाइगोट आपका रिस्पॉन्सिबल होता है एक कंप्लीट न्यू ह्यूमन इंडिविजुअल की फॉर्मेशन के लिए। और जो ये कंप्लीट न्यू ह्यूमन फॉर्मेशन होता है ये आपका gamete से ना होकर आपका जाइगोट से फॉर्म होता है, क्योंकि जाइगोट ही वो सेल है जिससे आपका ये पर्टिकुलर प्रोसेस है वो पॉसिबल होती है। तो जाइगोट से ही आपका जो न्यू ह्यूमन है उसकी फॉर्मेशन है वो पॉसिबल हो पाती है, क्योंकि यही सेल कैपेबल है पूरी तरह से ग्रोथ के लिए। और gamete है वो आपका 50% होता है और 50% एक पर्टिकुलर सेक्स से, 50% सेकंड सेक्स से, जिससे आपका फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस के बाद जाइगोट बनता है। So this statement is false. With this, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।